नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, जैसा कि मैंने आज मॉर्निंग में वीडियो डाला था, मैंने आपसे पूछा था कि आप वो सारे कैंडिडेट्स जिनका आज interview है, CGPDTM का interview आज है, यानी कि फर्स्ट अप्रैल को, आप सारे कैंडिडेट्स अपना एक्सपीरियंस हमसे शेयर करिए, जिससे कि हम बाकी और कैंडिडेट्स को बता पाएंगे कि किस तरह का interview हो रहा है। और देखिए, ऐसा नहीं होता है कि अगर कोई अपना एक्सपीरियंस शेयर करता है तो उससे किसी का नुकसान है। शायद मॉर्निंग वाले वीडियो में किसी बच्चे ने कमेंट किया था, तो ऐसा नहीं होता। देखिए, ये आपका सीबीटी नहीं है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट नहीं है कि आपने क्वेश्चन बता दिए, ये रट के चले जाओ वही आ जाएगा। नहीं, ये आपका interview है, वो आपका फेस देखकर बता देंगे कि आप सिलेक्शन के लायक हैं या फिर नहीं है, ठीक है ना। तो ये ऐसी चीज़ नहीं है, आपको कितनी नॉलेज अपनी सब्जेक्ट की वो मैटर करता है, ना कि ये मैटर करता है कि ये क्वेश्चन बता दिया तो वही क्वेश्चन आएगा। चलिए ये सब छोड़ते हैं, बात की बातें हैं। अब आगे देखिए क्या है, हम आपको पूरा प्रोसेस बताते हैं। पहली चीज़, कितना टाइम लग रहा है, कितने मेंबर्स थे, कितने बजे interview आपका स्टार्ट हुआ, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में क्या-क्या चीज़ें रिक्वायर्ड थी और क्या-क्या क्वेश्चन आपसे पूछे गए। सबसे पहली और इम्पोर्टेंट चीज़, जो एक कैंडिडेट का interview चलेगा वो ऑलमोस्ट ज़्यादा से ज़्यादा हार्डली पंद्रह से बीस मिनट। कितना टाइम दिया जाएगा आपको? पंद्रह से बीस मिनट बस। किसी किसी का हो सकता है थोड़ा सा ज़्यादा हो जाए, अदरवाइज़ ऑन एन एवरेज जो कैंडिडेट्स हैं उनका दस से पंद्रह मिनट, पंद्रह से बीस मिनट, बस मैक्सिमम इतना ही चल रहा है ट्वेंटी मिनट्स तक। किसी किसी का हो सकता है कि थर्टी मिनट्स या थर्टी मिनट्स से ज़्यादा हो जाए, अदरवाइज़ मैक्सिमम कैंडिडेट्स का जो interview का टाइम है वो सिर्फ और सिर्फ पंद्रह से बीस मिनट है, ठीक है। बोर्ड जो मेंबर्स हैं, बोर्ड मेंबर्स जो आपका interview ले रहे हैं, बोर्ड मेंबर्स जो हैं ये आपके बहुत ही सीनियर, जैसा कि हम लोग अपने कॉलेज के टाइम में देखते थे ना, कभी प्रैक्टिकल होता था, वाइवा लेने आते थे, बहुत सीनियर होते थे, तो उस टाइप के सीनियर मोस्ट सीनियर फैकल्टी और एक्सपीरियंस जो हमारे फैकल्टी होते थे, उस टाइप के सीनियर बोर्ड मेंबर्स हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा मतलब कि इन द सेंस उनको पता है, उनके पास आपका जब आपने एप्लीकेशन वेरिफिकेशन सॉरी एप्लीकेशन अपना जब आपने फॉर्म फिल किया था तो वो एप्लीकेशन फॉर्म की सारी डिटेल उनके पास है। आपको कुछ भी बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो आपसे खुद ही क्वेश्चन कर लेंगे। आपने बीटेक यहाँ से किया है, आपने एमटेक यहाँ से किया है, आपने एमएससी किया है, आपने क्या किया है, आपने किस सब्जेक्ट में आपने क्या आपका प्रोजेक्ट था फाइनल ईयर में, कहाँ पर आप रिसर्च कर रहे हैं, एक एक चीज़ उनको पता है, क्योंकि आपने एप्लीकेशन फॉर्म जब फिल किया था तो वहाँ पे अपनी डिटेल डाली थी, तो वो ऑलरेडी उनको पता है। अब आप जाएंगे, आपका interview स्टार्ट होगा, पंद्रह से बीस मिनट तक आपका interview चलेगा, नॉर्मल नॉर्मल क्वेश्चंस करे जाएंगे। ये तो आपका सिर्फ इतना है। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन क्वेश्चन क्या पूछे गए वो अभी हम आपको आगे बता देते हैं। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में क्या हुआ, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन <coughs> जैसा कि मैंने आपको बोला तो कोई फास्ट एंड हार्ड रूल नहीं है।
कि ये नहीं है तो आपको भगा दिया जाएगा, नहीं। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में अगर मान लीजिए सपोज़ कोई चीज़, कोई डॉक्यूमेंट आपका मिस हो जाता है, जो इसेंशियल है, टेंथ का मार्कशीट, ट्वेल्थ का मार्कशीट, आपका ग्रेजुएशन का मार्कशीट या सर्टिफिकेट या डिग्री, जो इसेंशियल चीज़ें हैं जो मैंडेटरी हैं वो हैं आपके पास, तो बस उसके ज़्यादा एज सच कोई इशू नहीं आएगा, क्योंकि बाकी सारी चीज़ें फिर ज्वाइनिंग के टाइम पर आपसे ली जाएंगी। तो यहाँ पर क्या है, क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी लिखा हुआ था जो आपका interview Call Letter है वो प्रोविजनल है, तो यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट्स मांगे जा रहे हैं वो सिर्फ क्या है, एक तरह से क्या बोलते हैं हम उसको, फॉर्मेलिटी के नाम पे बस आपसे डॉक्यूमेंट्स आपके मांगे जा रहे हैं। और अगर आपके पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं है या मान लीजिए सपोज कुछ छूट गया, तो ऐसा नहीं होगा कि वो आपको भगा दिया जाएगा, सिर्फ और सिर्फ एक फॉर्मेलिटी के नाम पे वो लिया जा रहा है बस। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में एक आपका आईडी, फ़ोटो आईडी, ठीक है, फ़ोटो आईडी, आधार हो सकता है, पैन हो सकता है, आपका वोटर आईडी, ड्राइविंग लाइसेंस, कुछ भी हो सकता है। इसके बाद टेंथ का और ट्वेल्थ का मार्कशीट या फिर सर्टिफिकेट, मार्कशीट और सर्टिफिकेट, और इसके बाद आपका ग्रेजुएशन या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन, जो भी आपका एसेंशियल क्वालिफिकेशन वहाँ पर नोटिफिकेशन में मेंशन है, इसका आपके पास अगर डिग्री नहीं है, जो आपने बीटेक किया है, बीएससी किया है, मान लीजिए सपोज़ आपके पास डिग्री नहीं है, मार्कशीट है तो आप मार्कशीट दिखा सकते हैं, या फिर आपके पास प्रोविजनल सर्टिफिकेट, प्रोविजनल डिग्री है तो आप वो भी दिखा सकते हैं। ठीक है, बस इतनी चीज़ें मांगी मांगी जा रही हैं। और अगर आपका जो ये आ, कास्ट का जो सर्टिफिकेट है किसी भी ईयर का हो, कोई एज सच इशू नहीं होगा। बहुत सारे कैंडिडेट ने इसको लेकर के क्वेश्चन किया था, मेरा 2020 का है, मेरा 2023 का है, मेरा 2022 का है, कोई एज सच इशू नहीं आएगा। तो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए आपको घबराना नहीं, एकदम सिंपल सा प्रोसेस है, जाएंगे बस आपके डॉक्यूमेंट्स देखेंगे, बस हो गया। इसके बाद आपको interview के लिए भेज दिया जाएगा। तो बहुत ज़्यादा इसमें घबराना नहीं है कि डॉक्यूमेंट ये मेरे पास इनकम्प्लीट है, ये इनकम्प्लीट है, कुछ भी टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं है। अब आगे बात करते हैं किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। सबसे पहला इंपॉर्टेंट चीज़, एचआर से कुछ क्वेश्चन ही नहीं पूछा जा रहा, मतलब कि आप जो पढ़ के जा रहे हैं वीकनेस, स्ट्रेंथ्स या अब फ्यूचर आपके क्या गोल्स हैं, इस तरह का कुछ भी नहीं पूछा जा रहा। सिंपल आपसे पहली चीज़ एक बंदे से क्वेश्चन पूछा गया, अगर सपोज़ आप CGPDTM, अगर ये interview आपका क्वालिफाई नहीं होता है, सपोज़ अगर आपका interview क्वालिफाई नहीं होता है या मान लीजिए आप सेलेक्ट नहीं होते, तो आपका प्लान बी क्या है। ठीक है, ये एक बंदे से क्वेश्चन पूछा गया है। इसके बाद एक बंदे से क्वेश्चन पूछा गया उनका फैमिली बैकग्राउंड को लेकर के, फैमिली बैकग्राउंड, और ये वीकनेस, स्ट्रेंथ, इस तरह का कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछा गया है। तो एचआर से आप <coughs> अगर एज सच प्रिपेयर करके नहीं जा रहे हैं, अगर प्रिपेयर कर लिया तो बहुत अच्छी बात है, और प्रिपेयर करके रखिएगा, नहीं तो बाद में आप मुझे बोलेंगे कि आपने बोला था तो हमने पढ़ा नहीं, तो इसलिए तो कोई एज सच इसमें भी कोई घबराने की बात नहीं। हार्डली एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन, दो तो बहुत ज़्यादा है, एक ही क्वेश्चन पूछ लिया तो पूछ लिया, अदरवाइज़ ज़्यादातर क्वेश्चन जो पूछे जा रहे हैं वो आपके सब्जेक्ट से पूछे जा रहे हैं।
मतलब जो आपका डोमेन है उससे ज़्यादातर आपके सब्जेक्ट पूछे जा रहे हैं, उससे ज़्यादातर आपके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड। और आईपीआर से हार्डली एक या दो क्वेश्चन बहुत बेसिक। अच्छा, ये जो आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड जो आपके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं ये भी बहुत बेसिक बेसिक क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। जैसे कंप्यूटर साइंस का जो interview हुआ है बहुत बेसिक क्वेश्चंस पूछ रहे हैं। इसमें भी देखिए क्या है, जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ चल रही हैं, लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़, इसके ऊपर आपके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर पूछा गया है, चैट जीपीटी के ऊपर पूछा गया है, ठीक है, न्यूरॉन न्यूरॉन नेटवर्क्स के ऊपर आपका क्वेश्चन पूछा गया है। इस तरह के क्वेश्चन आपके बेसिक बेसिक क्वेश्चंस तो पूछे जा रहे हैं आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड, बाकी जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है उससे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। आईपीआर में सिंपल बिल्कुल एकदम बेसिक क्वेश्चन पूछा जा रहा है। एक क्वेश्चन पूछा गया है Patent का मतलब क्या होता है, ठीक है। एक बंदे से पूछा गया है Patent और Copyright में क्या डिफरेंस है, बहुत बेसिक क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। और एक पूछा गया है Trademark और Design में, Trademark और Design में क्या डिफरेंस है। बस इस तरह के आपके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि सिचुएशन बेस्ड या फिर आपका कंडीशन बेस्ड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अभी तक आज की डेट में, आज फर्स्ट अप्रैल, ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछे गए हैं। हो सकता है कि आगे आने वाले इंटरव्यूज़ में आपको उस तरह के क्वेश्चन पूछ लिए जाएँ, लेकिन जो अभी तक जो एक सिनारियो बन रहा है, जो उससे समझ में आ रहा है कि बहुत ऐसा डिफ़िकल्ट interview नहीं हो रहा है। आप गए 10-15 मिनट बस हाय हेलो हुआ, उन्होंने देखा आपका ये फैमिली, क्योंकि उन्हें पता है कि उनको सुबह से शाम तक interview लेना है और काफ़ी सारे कैंडिडेट्स हैं और interview चलने कब तक है, 25-26 दिन तक, 27 दिन तक interview चलने हैं, तो उनको भी रोज़ के रोज़ interview लेने हैं, उन्हें भी पता है। तो उनको क्या है, सिर्फ फॉर्मेलिटी करनी है। आप गए 10-15 मिनट तक बस उन्होंने चेक किया, सिर्फ 2-4 क्वेश्चन वो करते हैं और उतने क्वेश्चन में उन्हें समझ में आ जाता है कि कैंडिडेट को कितनी नॉलेज है। बस 2-4 क्वेश्चन में समझ जाते हैं इंटरव्यूअर, क्योंकि वो इतने एक्सपीरियंस्ड हैं कि आप पकड़ ही नहीं सकते हैं। वो इतने एक्सपीरियंस्ड हैं कि 2-4 क्वेश्चन बस आपसे पूछेंगे और आपको वो आइडिया लगा लेंगे कि आपको कितना नॉलेज है सब्जेक्ट का। और दूसरी चीज़, आपका जो ड्रेसिंग सेंस है, आपका जो ड्रेस है, उससे वो सारी चीज़ें अंदाज़ा लगा लेंगे कि आपका जो अटायर है, कि किस तरह से आप बात करते हैं, कैसे आप लोगों से मिलते हैं, कैसे बातचीत करते हैं, क्या आपका बैठने का तरीका है, इन सब सारी चीज़ों से वो आपका पूरा ए टू जेड नीचे से लेके ऊपर तक पूरी एक एक चीज़ चेक कर लेते हैं। आपको कुछ भी बताने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ 2-4 क्वेश्चन में ही वो हर एक चीज़ आपकी पता कर लेते हैं, ठीक है। तो ऐसा कुछ घबराने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल बेसिक बेसिक क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, आप अपने वो पढ़ के जा सकते हैं। और बिल्कुल एकदम टेंस, टेंस मतलब कि टेंशन लेके नहीं जाना है कि अरे interview है, interview डर के बैठ रहे हैं, नर्वसनेस है, इस तरह का कुछ भी नहीं होना चाहिए। एकदम कॉन्फिडेंट बैठिए, चलो पूछ लो, जो होगा देखा जाएगा, तुम पूछो तुम्हें जो पूछना है, हम आंसर करेंगे, दैट्स इट, ठीक है। बाकी कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। और मैंने आपको बताया है कि interview हार्डली 10 से 15 मिनट एक कैंडिडेट का चल रहा है। अगर interview आपका 1:30 बजे से स्टार्ट हो रहा है तो वो आपका 3:30-4 बजे तक सारे कैंडिडेट्स का ख़त्म हो जा रहा है जिनको 1:30 बजे बुलाया गया है।
कुछ एक आध कैंडिडेट्स हैं जिनको थोड़ा सा लेट रोका जा रहा है साढ़े चार या पाँच बजे तक, बाकी जिनका मॉर्निंग में स्टार्ट हुआ है साढ़े नौ बजे उनका साढ़े बारह तक खत्म हो गया। तो इस तरह का तीन चार घंटे के अंदर अंदर वो जिसको भी बुला रहे हैं वो सारे interview ख़त्म करते जा रहे हैं, ठीक है। बाकी कोई भी जानकारी चाहते हैं तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। So thank you very much and thank you for watching.